शिक्षक भर्ती को लेकर आज तमाम अभ्यर्थी Naresh Uttam पटेल जो कि समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं उनसे मुलाकात की और अखिलेश यादव से मुलाकात हुई। सर, क्या कुछ बातें निकलकर सामने आई? बड़ा विरोध कर रहे हैं सरकार का, बाहर लोग खड़े हुए।
सरकार इन उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में जो घोटाला किया है, आरक्षित वर्ग को आरक्षण नहीं दिया है, दलित वर्ग के बच्चे और पिछड़े वर्ग के बच्चे लगातार दो साल से आंदोलनरत हैं। इनके आरक्षण पर पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने नाइंसाफी किया है। इन बच्चों को न्याय मिले और इन बच्चों के साथ समाजवादी पार्टी है। ये अभी आपको बाहर बच्चे मिले हैं, ये सब माननीय अखिलेश यादव जी से, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से मिले थे और समाजवादी पार्टी इनके साथ है। इन बच्चों को सरकार समायोजित करे, इन्हें नौकरी दे।
क्या करेंगे आप लोग? हाई कोर्ट का आदेश है, सरकार तो कह रही कि अब कोर्ट का आदेश है, उसमें
भारत के सबसे बड़े आयोग, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, जिसको प्रधानमंत्री ने कहा हम संवैधानिक दर्जा दिए हैं, उस राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने कहा, माना है कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में UTTAR Pradesh सरकार में बहुत बड़ी धांधली हुई है, आरक्षित वर्ग के साथ नाइंसाफी हुई है, दलित पिछड़े बच्चों के साथ नाइंसाफी न हो, इस तरीके की बात राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, जो भारत का संवैधानिक आयोग है, जिसे संवैधानिक आयोग का दर्जा दिया गया है, ये माना है कि उनके साथ गलत हुआ है। समाजवादी पार्टी भी मानती है कि आरक्षित वर्ग के बच्चों के साथ अन्याय हुआ है, इसलिए सरकार इन आरक्षित वर्गों के बच्चों को समायोजित करे।
किस तरह से मदद करेंगे आप कोर्ट का, क्योंकि हाई कोर्ट का आदेश है, आप बच्चों को किस तरह से मदद करेंगे?
समाजवादी पार्टी संविधान पर विश्वास करती है, संविधान सम्मत जो भी मदद की जरूरत होगी समाजवादी पार्टी है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में जो घोटाला हुआ है, जिन बच्चों को न्याय नहीं मिला है, उनको न्याय दिलाने में पूरी मदद करेगी।
एक इससे हट के एक सवाल था कि आज भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है, पर्यटन विभाग की तरफ से एक ऐलान किया गया है कि अब की रामनवमी पे तमाम जगहों पर रामायण का पाठ कराया जाएगा, तमाम जो पर्यटन स्थल हैं, जो मंदिर हैं वहाँ पर।
आज UTTAR Pradesh में सहकारिता चुनाव का नामांकन का दिन है। सहकारिता में UTTAR Pradesh के में आज नामांकन का दिन है। साधन सहकारी समितियों में नामांकन होना था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जानबूझ करके सहकारिता के नामांकन पत्र नहीं दे रही है। अधिकारी गायब हो जाते हैं, नामांकन पत्र देते हैं तो नामांकन भरने नहीं दे रहे हैं। लोकतंत्र में भारतीय जनता पार्टी का विश्वास नहीं है। पूरे प्रदेश में सहकारिता के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी धांधली कर रही है। इस धांधली के खिलाफ समाजवादी पार्टी निश्चित रूप से इसके खिलाफ रहे।
एक आखिरी सवाल था, आज डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने समाजवादी पार्टी पे हमला बोला और कहा अखिलेश यादव जो बयान दे रहे हैं कि बसपा का टिकट भारतीय जनता पार्टी फाइनल करती है, कहीं ऐसा ना हो कि सपा का भी फाइनल करने लगे भाजपा।
भारतीय जनता पार्टी, हमने पहले भी कहा था कि दोहरे चरित्र की पार्टी है, ये जो कहते हैं वो नहीं करते। अभी इन्होंने कहा था कि हम उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में जो अड़सठ सौ बच्चे जो पिछड़े दलित हैं इनको न्याय देंगे, उनको न्याय दिलावें ये मुख्यमंत्री जी उसी वर्ग से तो आते हैं, उन बच्चों को न्याय दिलावें, ये हमारी मांग है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों को न्याय दिलाने की मांग समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष द्वारा लगातार की जा रही है और इनका यही कहना है कि जो अभ्यर्थी हैं उनकी समाजवादी पार्टी पूरी तरह से मदद करेगी। कैमरामैन सौरभ के साथ सीमा नकवी, भारत समाचार, लखनऊ।